हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका study with Dr Pawan Oberoi YouTube channel पर। मैं Dr Pawan Oberoi देखिए फिर से आज आपके लिए इस Video में लेकर के आया हूं चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ का हिस्ट्री का पेपर। जिन स्टूडेंट्स के पास में हिस्ट्री है तो आ, ये दो पेपर हैं आपके, एक तो है हिस्ट्री of Indian culture और दूसरा जो आपका पेपर है वो है हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड। तो इन दोनों पेपर में चॉइस होती है, तो दोनों पेपर में आपको सॉल्व करवाऊंगा। मेरे पास 2016 तक के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं वो अवेलेबल हो चुके हैं, तो धीरे-धीरे मैं इन्हें डिस्कस करता रहूंगा। और ये वही बुकलेट है जो कि Hindi English दोनों में जैसी आपको एग्जाम में आती है तो वो सारी की सारी ये बुकलेट है, तो मैं आपसे जो है डिस्कस करता रहूंगा। तो फर्स्ट टाइम मेरा चैनल देख रहे हो तो study with Dr Pawan Oberoi YouTube channel subscribe करके आप सभी स्टूडेंट्स इनके आप प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं, क्योंकि ये सारे के सारे जो भी कोई क्वेश्चन पेपर्स होते हैं ये मैं प्लेलिस्ट में ऐड कर देता हूं, ठीक है। तो आपको प्लेलिस्ट में आप सर्च कीजिएगा चैनल सब्सक्राइब करने के बाद, तो आपको ये सारे के सारे क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। तो ये एक्चुअली Hindi मीडियम वालों को तो मैटर फिर भी अवेलेबल हो जाता है, बट English मीडियम वाले स्टूडेंट्स के लिए ये Video बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि English मीडियम में उनको मैटर अवेलेबल नहीं हो पाता। मेरे पास अक्सर डिमांड रहती है कि सर English में मैटर दीजिए, तो ये 600 क्वेश्चंस मेरे पास में हैं 2016 से 2021 तक के। तो मेरी पूरी पूरी कोशिश रहेगी कि ये 600 क्वेश्चंस मैं आपको पहुंचाऊं, ठीक है ना। आप इसको जो है परचेज भी कर सकते हैं, अगर आप ये पूरे लेते हैं तो केवल 45 रुपीज़ देकर के आप ये पूरे 600 क्वेश्चंस मुझसे ले सकते हैं। नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल नंबर है, आप गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम करके आपको जिस पेपर का चाहिए हो तो उस एक सब्जेक्ट के आप 45 रुपीज़ दे करके 600 क्वेश्चन मुझसे परचेस कर सकते हैं। सिर्फ मैसेज कीजिएगा, फ़ोन मत कीजिएगा, क्योंकि समय कम मिल पाता है फ़ोन रिसीव करने का। चलिए, तो डिक्टेट मैं केवल Hindi में करूंगा, आंसर Hindi English दोनों में मैंने लगा दिए हैं, ठीक है ना। ये हालांकि मेरी प्लेलिस्ट में है, पहले भी मैंने लास्ट ईयर ये करवाया था, लेकिन English मीडियम वाले स्टूडेंट्स की वजह से मैं ये पेपर दोबारा करवा रहा हूँ, क्योंकि उस समय ये English में नहीं क्वेश्चन मिल पाए थे, केवल Hindi में मिल पाए थे मेरे को। अब ये बुकलेट अवेलेबल हो गया तो मैं आपसे डिस्कस कर रहा हूँ। चलिए, नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा हड़प्पन स्थल सुमेलित नहीं है। तो जो डी ऑप्शन है सुतकागेन डोर महान सागर, ये जो है इससे मैचिंग जो है वो नहीं करता। निम्नलिखित में से कौन मुद्रा शब्द से संबंधित है? तो ये जो द्रम है ना, एक्चुअली ये मुद्रा से संबंधित है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी द्रम।
खारवेल के हाथी गुफा अभिलेख में निम्न में से किनका उल्लेख है? तो इसमें हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की। तो इसमें देखिए जो आपका ऑप्शन है फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, यानी कि सात करणी, उसके बाद बह सितिमित, बह, बह सतीमित और जो फोर्थ नंबर है आपका रठिक। तो ये चारों के चारों जो है हाथी गुफा खारवेल में है, ये हाथी गुफा ध्यान रखेंगे ना। ये भी क्वेश्चन आता है कि हाथी गुफा कहाँ है, तो ये खारवेल में है, तो इसमें डी ऑप्शन आपका सही है। हड़प्पा सभ्यता की अधिकांश मोहरें निम्न में से बनी हुई है, तो जो ये आपका सेल खड़ी है इससे बनी हुई है। निम्नलिखित स्थलों में से कहां पर सबसे पहले चित्रित धूसर मृदभांड जो कि पीजीडब्ल्यू है उसका प्रमाण मिला था, तो वो जगह है एहिछिन, ठीक है, एहिछिन उस जगह का नाम है। सिक्स है कि निम्नलिखित खगोलविदों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए, ठीक है, यानी कि सीरियल वाइज लगाना है। तो सीधा हम ऑप्शन नंबर सी पे जाते हैं कि सबसे पहले फोर्थ नंबर, तो सबसे पहले थे ब्रह्मगुप्त, उसके बाद थे आर्यभट्ट सेकंड, उसके बाद है आपका सेकंड नंबर पे भास्कराचार्य और उसके बाद है आपका थर्ड नंबर पे भट्टोत्पल, ठीक है। तो इस सीरियल नंबर के हिसाब से ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है टीजीटी, पीजीटी और एनटीए नेट के पर्पज से भी। अगर आप टीजीटी, पीजीटी और एनटीए नेट की भी तैयारी करें तो व्यूअर्स ये आपके लिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। दिलवाड़ा का विमल मंदिर निम्नलिखित में से किस एक को समर्पित है? आदिनाथ को। कश्मीर के निम्नलिखित शासकों में से किसने अपने राज्य को प्रलयकारी बाढ़ से बचाने के लिए वितस्ता नदी पर बांध बनवाया था? तो वो थी अवंती वर्मन, ठीक है, अवंती वर्मन, ध्यान रखेंगे। किसने 1318 में दावा किया कि भारतीय संगीत को दूसरे देशों के संगीत पर श्रेष्ठता हासिल है? तो ये दावा किया था अमीर खुसरो ने। निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें ऑप्शन नंबर बी जो मोहनजोदाड़ो है वो शवाधान आर सैंतीस से जो है वो मैचिंग नहीं करता, और यही इन्होंने हमसे पूछा है।
पक्की मिट्टी का हल मिलता है, तो ये है बनावली, ठीक है, पक्की मिट्टी का हल जो मिला है ये बनावली में। ब्राह्मणी लिपि में प्रथम सदी ईसा पूर्व के अयोध्या के शुंगों के संस्कृत अभिलेख में निम्न का नाम नहीं है, ठीक है, तो ये है आपका कालाशोक, इसका नाम नहीं है, ध्यान रखना। व्यूवर्स, ये थोड़ा सा पेपर टफ रहता है, तो अगर जिन बच्चों के पास भी ये पेपर हो ना तो उसकी तैयारी आप बहुत अच्छे से कर लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर ईंटों से निर्मित है? तो जो सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर है, ये बात आपको ध्यान रखना है। ये भी क्वेश्चन आता है कि लक्ष्मण मंदिर निम्नलिखित स्थानों में से कहां पर स्थित है, तो वहां पर अगर सिरपुर का नाम आता है तो ये बात ध्यान रखने की वो लक्ष्मण मंदिर जो है वो सिरपुर में है, ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित में से किसने अजमेर में सरस्वती मंदिर नामक शिक्षण संस्था की स्थापना की थी? तो जो विग्रह राज थे, ठीक है, उन्होंने अजमेर में सरस्वती मंदिर नामक शिक्षण संस्थान की स्थापना करी थी, विग्रह राज। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो आपका ऑप्शन नंबर डी है ना, सोमेश्वर थर्ड जो है वो कृत्य कल्पतरु से संबंधित नहीं है, ये ध्यान रखेंगे। निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा मंदिर भारत के पूर्वी भाग में स्थित है? देखिए जो सूर्य मंदिर है वो कोणार्क में स्थित है, और जो कोणार्क है ना वो उड़ीसा स्टेट में है, ध्यान रखना। कोणार्क ये सिटी नेम हो गया और कोणार्क जो है वो उड़ीसा में स्थित है। सूर्य मंदिर बहुत फेमस मंदिर है यहाँ का। चचनामा और बाबरनामा क्रमशः किस भाषा भाषा में लिखे गए थे? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, तो इसके बारे में भी मैं आपको बता दूं कि जो ये चचनामा है ये लिखी गई थी आपकी अरबी भाषा में, और जो बाबरनामा है ये लिखी गई थी आपकी तुर्की भाषा में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट है। निम्नलिखित प्राचीन भारतीय विवाह पद्धतियों में किस एक में वधु शुल्क देने का नियम था? तो वो थी असुर। निम्नलिखित पुरोहितों में से कौन यज्ञ के संपादन का निरीक्षण करता था? तो जो ब्राह्मण होते थे, ठीक है, या ये ब्रह्मा लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये कोई पदवी होती थी उस समय में, तो ये करते थे, ठीक है, 19 का बी।
युद्ध के निम्नलिखित शास्त्रों में से कौन हड़प्पा संस्कृति के अवशेषों में प्राप्य है? तो जो धनुष और तीर है, ध्यान रखेंगे। सुदास के विरुद्ध ऋग्वेद में उल्लिखित दस राजाओं का युद्ध किसके नेतृत्व में लड़ा गया था? तो वो विश्वामित्र के नेतृत्व में लड़ा गया था। निम्नलिखित में से किस शासक को वर्ण संकर प्रथा को रोकने का श्रेय दिया गया? तो वो थे गौतमी पुत्र शातकर्णी। ठीक है, गौतमी पुत्र शातकर्णी। ठीक, चलिए नेक्स्ट है आपका हड़प्पा संस्कृति के लोगों ने गेहूं, यव तथा कपास की खेती का ज्ञान निम्न स्थलीय पूर्वजों से प्राप्त किया, तो वो थे मेहरगढ़ के, मेहरगढ़। निम्नलिखित में से किस देवता का आवाहन एशिया माइनर के बोगोस कोई अभिलेख में है? तो इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य। ठीक है, देखिए ये रहा ऑप्शन, इंद्र, वरुण, मित्र और नासत्य। भारत में कहां पर भोजपत्र, जो कि भारत की बहुप्रचलित लेखन सामग्री है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, जो भोजपत्र है वो भारत की एक बहुप्रचलित लेखन सामग्री का नाम है, तो उसका प्राचीनतम साक्ष्य पाया गया है, तो वो श्रृंगवेरपुर में पाया गया है, श्रृंगवेरपुर। निम्नलिखित में से शुक्ल यजुर्वेद की कौन संहिता है? तो वो है वाजसनेयी, वाजसनेयी। निम्नलिखित में से किस दक्षिण भारत के राज्य का उल्लेख मैगस्थनीज की इंडिका में है? ठीक है, तो ये बुक का नाम है, ध्यान रखना। मैग्नीज तो नाम हो गया विद्वान का, और उन्होंने जो बुक लिखी थी उसका नाम इंडिका है। तो जो पांडे है इनका उल्लेख है। कहां पर भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे बड़ा अर्ध व्रताकार पूजा स्थल खोजा गया? सिरकप में। बुद्ध के समकालीन धार्मिक संप्रदायों का उल्लेख किस बौद्ध साहित्य में प्राप्त होता है? तो वो है ब्रह्माजाल सुत में। द्वितीय बौद्ध संगीति कहाँ हुई? वैशाली में हुई। स्नान किस प्राचीन भारतीय संस्कार का दूसरा नाम है? तो वो समावर्तन का है। एलिफेंटा की गुफाओं में बनी हुई है, तो एलिफेंटा की गुफाओं में जो है वो शैव मूर्तियां बनी हुई हैं। किस अरब यात्री के बारे में कहा जाता है कि वह प्रतिहार नरेश मिहिर भोज के शासनकाल में भारत आया था? तो वो है सुलेमान। निम्न में से कौन एक मौर्यकालीन शैलकृत मूर्ति है? तो वो है धोलीगज। ठीक है, धोलीगज। महावीर का संबंध है, तो महावीर का जो संबंध है वो सिंह से है।
क्षत्रिय वंशज होने के आधार पर किसने बुद्ध के अस्थि अवशेषों में हिस्सेदारी का दावा किया था? तो वो किया था अजात शत्रु ने। निम्नलिखित विदेशी लेखकों पर विचार कीजिए और उपयुक्त लेखकों का सही कालानुक्रम है। तो देखिए ऑप्शन डी इसमें करेक्ट है। सबसे पहले है टेसियस, उसके बाद मैक्सनिस, उसके बाद है पिलिनी और उसके बाद है टालमी। तो ये जो क्वेश्चन में दे रखा है वही सीक्वेंस जो है वो ठीक है। बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश सर्वाधिक उपदेश कहां पर दिए थे? देखिए ये भी बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। महात्मा बुद्ध जी ने अपने जो सबसे ज्यादा जो उपदेश दिए थे वो श्रावस्ती में दिए थे। स्वामी महावीर के भिक्षुणी संघ की प्रधान कौन थी? तो वो थी चंदना। निम्न में से किस अभिलेख में सूर्य मंदिर के प्रमाण का अभिलेख का उल्लेख है? तो वो है मदसौर में। निम्न में से भारत के किस राजवंश ने अपने सिक्के जारी नहीं किए? पल्लव ने। निम्नलिखित में से कांची का कौन सा शासक समुद्रगुप्त का समकालीन था? तो वो था विष्णुगोप। ठीक है, विष्णुगोप। निम्नलिखित में से कौन लेखक अपने समकालीन समाज की बुराइयों पर व्यंग करने के लिए जाना जाता था? वो था क्षेमेंद्र। ठीक है, क्षेमेंद्र। आजीवक संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो वो मखली गोसाल थे। निम्नांकित किसी स्थल पर स्थित स्तूप अवशेषों से अशोक के प्रस्तर पर उद्भृत प्रतिमा प्राप्त हुई जिस पर उनका नाम उत्कीर्ण है। चलिए इसके ऑप्शन देखते हैं। ठीक है, तो ये है आपका ऑप्शन डी कनगन हली। जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक किस जनजाति से थे? तो वो ज्ञात्रिक जनजाति के थे। बुद्ध के जीवन के संदर्भ में निम्नलिखित सूचियों को सुमेलित कीजिए। तो हम बी ऑप्शन की तरफ जाते हैं। क्यों? जो आ, कमल है तो वो जन्म से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद बी नंबर पे जो घोड़ा है वो त्याग से संबंधित है। सी नंबर पे चक्र है वो प्रथम धर्म उद्देश्य से संबंधित है। और डी नंबर पे जो स्तूप है वो महापरिनिर्वाण से संबंधित है। ठीक है, तो बी ऑप्शन इसमें सही है।
बो बोधिसत्व का सिद्धांत किसके साथ संबंधित है? तो वो महायान बौद्ध धर्म से संबंधित है। कौन गंधार कला का केंद्र नहीं था? कन्नौज। मथुरा कला शैली में किस रंग के पत्थर का उपयोग किया गया? लाल पत्थर का। शेख बहाउद्दीन जकारिया किस संप्रदाय से संबंधित थे? तो वो थे सुहरावर्दी सिलसिला। ठीक है, निम्न में से कौन तुर्कान ए चिहलगानी के साथ जुड़ा हुआ नहीं था? वो था इमाउद्दीन रेहान। मुगलों के प्रसिद्ध गोलाकार गुंबदों के पूर्वगामी को वास्तुशिल्प की किस शैली के रूप में पहचाना जाता है? तो उसे बीदर के रूप में जाना जाता है। बक्काल किसे कहा जाता है? देखिए, बक्काल जो है वो एक्चुअली व्यापारी को कहा जाता है, ठीक है, ट्रेडर को। शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ है? तो ये है फतेहपुर सीकरी में, ठीक है। निम्न में से किस ऐतिहासिक स्थल पर बीरबल महल, इबादत खाना और तानसेन की बरादरी स्थित है? तो वो भी फतेहपुर सीकरी में है। निम्न में से किस शहर को जहांगीर ने गर्दाबाद यानी कि धूल गर्द वाला शहर और जहनुमाबाद यानी कि नारकीय शहर, नारकीय मतलब नरकीय, जो नरक जैसा शहर हो, तो बताकर तिरस्कृत किया था, तो वो शहर था अहमदाबाद। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मनुची ने निम्नलिखित भावपूर्ण टिप्पणी किसके बारे में की है? कि जब कोई भूख से बेजार आदमी अपने दिमाग में राज्य को नष्ट करने की बात ठान लेता है तो वह बादशाह के पास जाता है। महाशय, अगर आप मुझे धन उगाने और कुछ हथियारबंद सिपाहियों की भर्ती की इजाजत दें तो मैं आपको इतने लाख दूंगा। तो ये कहा था इजारादारी ने, ठीक है, इजारादारी। मुख्य काजी जब शाही कैंप के साथ चलता था तो वो कहलाता था, तो उस समय उसको कहते थे काजी असगर, ठीक है, काजी असगर। निम्नलिखित में से कौन सी इमारत प्रेरणा में ईरानी और क्रियान्वयन में भारतीय है? तो वो है हुमायूं का मकबरा, ठीक है, हुमायूं का मकबरा, ध्यान रखेंगे। किस बैप्टिस्ट मिशनरी ने राजा राममोहन राय के एकेश्वर वादी सिद्धांतों में आस्था व्यक्त की तथा उनके साथ यूनिटेरियन मिशन की स्थापना करी? तो वो थे विलियम एडम। जौनपुर में अटाला मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो वो शर्की सुल्तानों ने कराया था, ठीक है, शर्की सुल्तानों ने।
वह कौन सी मुगल राजसी महिला थी जिसकी मृत्यु के पश्चात बहुत से राजपूत अमीरों ने अकबर के साथ अपने सिरों को मुंडवा लिया था? तो वो थी हमीदा बानो बेगम। ठीक है, हमीदा बानो बेगम। निम्नलिखित में से किसने अपाहिज लोगों के संबंध में जानकारी एकत्रित की तथा उन्हें गुजारा भत्ता दिया? तो वो था शेर शाह। किस शासक के शासन काल में अंत में दीवारों पर फूलों की सजावट कीमती पत्थरों से बनानी शुरू की गई, जिसे पित्रा ड्यूरा कहा जाता था? तो वो था जहांगीर। बदायूं गेट कहाँ स्थित है? तो वो दिल्ली में स्थित है। सुल्तान का नाम बताएं जिसने शराब पीने और इसकी बिक्री पर रोक लगाई थी, तो वो था अलाउद्दीन खिलजी। निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसने यह दावा किया था कि वह यह अंतर कर सकता है कि किस चित्रकार ने रेखा चित्र बनाया है और किसने उसमें रंग भरा है या उसका चेहरा तैयार किया है? तो वो थे जहांगीर। खिलत जो कि मुगल शासकों द्वारा अमीरों को दी जाती थी, तो वह थी एक, तो उसको कहते थे वस्त्र। सुल्तान फिरोज शाह सुगलक तुगलक के पास संभवतः एक लाख अस्सी हजार दास थे। इनमें से कितने दास शिल्पियों के रूप में कार्य करते थे? तो वो थे बारह हजार। दयानंद सरस्वती निम्नलिखित किस धार्मिक विचार के विरोधी नहीं थे? तो थे गाय के प्रति पूज्य भाव। निम्नलिखित में से कौन एक प्राच्यविद नहीं था? ठीक है, तो वो था चार्ल्स ग्रांट। चलिए फिर से देखिए, मैचिंग का क्वेश्चन आ गया है, तो मैं आपको सीधा आपको मैचिंग बतानी है कि जो घटना हुई और वो संबंधित व्यक्ति कौन है उसके साथ। तो इसमें हम सी ऑप्शन की तरफ जाते हैं कि जो हिंदू विडोज यानी कि जो रीमैरिज एक्ट था, दोबारा से शादी, जो विधवा औरतें हो जाती थी तो उनकी दोबारा से मैरिज हो जाती थी, रीमैरिज एक्ट, तो वो था लॉर्ड डलहौजी से संबंधित। उसके बाद दास्ता की जो समाप्ति थी तो उससे संबंधित है लॉर्ड एलिनबरो। और प्रार्थना जो समाज थी, है ना, प्रार्थना समाज, तो वो संबंधित था आत्माराम पांडुरंग से। और जो सत्य शोधक समाज है तो वो संबंधित है ज्योतिबा फूले से। तो सी ऑप्शन इसमें आपका सही है। चौहत्तर क्वेश्चन आपका फिर से मैचिंग का कि निम्नलिखित स्तंभों को सुमेलित कीजिए, वो संस्था कौन-कौन से संस्थापक थे। तो हम जाते हैं सीधा ए ऑप्शन के साथ। जो हिंदू कॉलेज है उसकी स्थापना करी थी डेविड हेयर ने।
एम ए ओ कॉलेज की स्थापना करी थी सर सैयद अहमद खान ने। उसके बाद जो संस्कृत कॉलेज है उसकी स्थापना करी थी जोनाथन डंकन ने। और जो डी है आपका बेथ्यून कॉलेज, तो उसकी स्थापना करी थी ज्योतिबा फुले ने। तो ए ऑप्शन आपका सही है। पूर्वी ज्ञान यूरोपीय ज्ञान से घटिया है, यह टिप्पणी किसकी है? तो यह टिप्पणी है मैकाले की, ठीक है, मैकाले की। चलिए इसके बाद है आपका क्वेश्चन नंबर छिहत्तर, यूनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे जिस एक्ट के द्वारा अस्तित्व में आई वो एक्ट कब पास हुआ? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे एक्ट जब अस्तित्व में आई थी तो वो था 18 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन लगभग याद रहता है, बस डेट इसमें याद रखना थोड़ा सा जरूरी है। तो 18 जुलाई अठारह सौ सत्तावन में यूनिवर्सिटी ऑफ बॉम्बे अस्तित्व में आई थी। निम्न जो शब्द हैं वो किसके हैं? जब तक लाखों लोग भूख और अज्ञान में जी रहे हैं, मैं हर उस आदमी को विश्वासघाती मानता हूं जिसने उनकी कीमत पर शिक्षा प्राप्त की लेकिन उनकी दशा पर तनिक भी ध्यान नहीं दिया। तो ये शब्द किसके हैं? तो ये शब्द हैं स्वामी विवेकानंद जी के। पूसा में कृषि अनुसंधान, कृषि संस्थान किसने स्थापित किया? तो ये भी ध्यान रखना है, जो कृषि अनुसंधान संस्थान है आपका वो पूसा में है, तो वो किया था लॉर्ड कर्जन ने। अंग्रेजों द्वारा हस्तगत बंबई पर पूर्वाधिकार किसका था? तो ये था पुर्तगालियों का, ठीक है ना, पुर्तगाली। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसकी अभिवृद्धि के लिए की गई थी? तो जो भारतीय भाषाओं और शास्त्रों के अध्ययन के लिए। चलिए इक्यासी क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है कि अलीगढ़ विश्वविद्यालय की प्रकृति की विशेषताओं को स्पष्ट करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो इसमें ऑप्शन भी सही है। एक तो है आपका ब्रिटिश समर्थक और दूसरा कांग्रेस विरोधी, ठीक है, तो ये अच्छा क्वेश्चन है। दार उल उलूम, दार उल उलूम की स्थापना किस जगह पर की गई है? तो ये देवबंद में, ये तो वर्ल्ड फेमस क्वेश्चन है, ठीक है ना, देवबंद में। वह महिला जिसने डिग्री प्राप्त करने, आ, करने के समय बंगाल के गवर्नर पर गोली चलाई थी, तो वो थी बीना दास। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किसके सम्मान में किया गया था? किंग जॉर्ज फिफ्थ के।
भारतीय पत्रकारिता का अग्रदूत कौन था? तो वो थे जेम्स अगस्टस हिक्की। निम्नलिखित में से किसने महिला शिक्षा में सुधार के लिए महिला आर्य समाज की स्थापना करी? तो वो थी पंडिता रमाबाई। ठीक है, पंडिता रमाबाई। चलिए, राजा राममोहन राय की जीवनी का लेखक कौन था? तो वो था मैरी कारपेंटर। किसके प्रयत्न स्वरूप विधवा पुनर्विवाह अधिनियम बना? तो वो था ईश्वर चंद्र विद्यासागर। ठीक है ना, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। भारतीय सिविल सेवा के लिए चुने गए प्रथम भारतीय का नाम बताइए। ये वो थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। ठीक है, सत्येंद्र नाथ टैगोर। चलिए, नब्बे है, मद्रास से प्रकाशित किए गए प्रथम सांध्य दैनिक समाचार पत्र का नाम था, तो वो है आपका दी मद्रास मेल। ठीक है, बॉम्बे का कौन सा होटल जमशेद जी टाटा द्वारा निर्मित कराया गया था? तो देखिए ताजमहल होटल बॉम्बे का फेमस है ना, जमशेद जी टाटा द्वारा ताजमहल होटल। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली किस वर्ष स्थानांतरित की गई? तो वो की गई थी सन 1911 में। पहले क्योंकि कलकत्ता थी राजधानी, दिल्ली बाद में बनी है। बंबई का निम्न में से कौन सा भवन स्थापत्य की नव गौथिक शैली का उदाहरण है? तो जेवियर्स कॉलेज, बॉम्बे यूनिवर्सिटी और बॉम्बे सचिवालय, ये तीनों ही थे। तो डी ऑप्शन इसमें सही है, उपयुक्त सभी। कौन सी इमारत एडविन <clears throat> लुटियन के द्वारा डिजाइन नहीं की गई थी? बॉम्बे उच्च न्यायालय। किस विश्वविद्यालय में निर्देशों का माध्यम अंग्रेजी के स्थान पर उर्दू रखा गया? तो वो था उस्मानिया विश्वविद्यालय। ये भी अपने आप में बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एनटीए नेट के लायक। ठीक है, चलिए 1917 के सैडलर विश्वविद्यालय आयोग में भारतीय सदस्य थे, तो दो सदस्य थे। और ये भी ध्यान रखना है कि जो सैडलर विश्वविद्यालय आयोग स्थापित हुआ वो 1917 में था, तो उसके सदस्य थे एक तो जियाउद्दीन अहमद और दूसरे थे सर आशुतोष मुखर्जी। तो इसमें जो सी ऑप्शन है वो करेक्ट है। ठीक है, जियाउद्दीन अहमद और सर आशुतोष मुखर्जी। भारतीय विश्वविद्यालय आयोग जो 1902 में स्थापित हुआ था उसका अध्यक्ष कौन था? तो वो थे सर थॉमस रेले। ठीक है, सर थॉमस रेले, भारतीय विश्वविद्यालय आयोग 1902, ये भी आपको ध्यान रखना है। 1781 में कलकत्ता मदरसा की स्थापना किसने की? तो वो की थी वॉरेन हेस्टिंग्स ने, वॉरेन हेस्टिंग्स। शांति निकेतन पश्चिम बंगाल के किस जिले में स्थित है? तो ये है वीरभूमि में। ठीक है, वीरभूमि जो है वो पश्चिम बंगाल में स्थित है। और भारत में प्रथम समाचार पत्र था, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो बंगाल गजट था। ठीक है, भारत में प्रथम समाचार पत्र जो था वो बंगाल गजट था। ठीक है, और ये व्यूवर्स देखिए यूनिवर्सिटी की आंसर किया तो ये भी मैं आपको बता दूं कि मैंने इस आंसर की के अकॉर्डिंग ही आपको आंसर बताए हैं। ठीक है व्यूवर्स, तो Hindi मीडियम वालों और English मीडियम वालों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। इस Video में मैंने आपको 100 क्वेश्चन बताए हैं आंसर। निशान में इसलिए लगा देता हूं ताकि जब बच्चे पीडीएफ फाइल परचेज करते हैं तो उनको रिवीजन करने में आसानी रहे, नहीं तो लास्ट का पेज आपको देखना पड़ेगा। ठीक है व्यूवर्स, तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं, study with Dr Pawan Oberoi. और Hindi, economics, education, sociology, political science और हिस्ट्री, ये सारे सब्जेक्ट हैं इसमें, तो आप इसको देख सकते हैं। Thank you.